असलाम अलेकम वेलकम टू माई चैनल आप देख रहे हैं हमीरा उनलाइन टीवी आज के वीडियो का टॉपिक है कोरल ड्रा 12 लेसन नमबर 3 अगर आपने मेरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल पर डिजाइनिंग के हवाले से विश्मार वीडियो अपलोड हो रहे हैं तो अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो मेरे तमाम वीडियो आप तक कि इस पर यहां पर यहां पर हमारे पाश हरा यह हम शेप तूल इक क्यों हम प ensuite कि यहां पर हमारे पाश था है तो सबसे पहले यहां पर event एक रेक्टेंगल अप्लाई करता हूँ यह कलर फिल किया और यहां से मैं इसको कमाड को छोड़ देता हूँ और यह जो रेक्टेंगल इस वक्त स्लेक्ट है तो यहां से इसको मैं ओपन करता हूँ और यहां पर मैं जिस वक्त लेट क्लिक प्रेस करके तो मौईस को ड्राइग करूँगा तो आप देख रहे हैं कि यह रोटेंट होना शुरू हो गया है यहां इसके साथ हम अबजेक्ट को जिस पॉइंट पे लेफ्ट क्लिक प्रेस करके मौउस को हम ड्रैग करेंगे तो यह उसी पॉइंट को अपना सेंटर एक्सिस मान कर यह रुटेट होगा हमारा अबजेक्ट, तो इससे हम मुफ्तलिफ जो अबजेक्ट्स हैं, उनको रुट दो तीन जो है अबजेक्ट यहां पर मैंने प्लेस की हैं, जैसे यहां पर मारे पास है, यह है और यहां पर यह है, तो यह जो मारे पास है, नेक्स्ट टूर, विर्चुल सिग्मेंट डिलीट, इसके साथ आप किसी पॉइंट पे आके जब क्लिक करते हैं, यह देखिए क्लिक कर रहा हूं, और अब मैं इसके कॉर्णर पे क्लिक किया, तो आपने देखिए कि वो इसको इस पॉइंट से बाहर बाहर जो है, वो काट दिया है, जबकि इसका कुछ हिसा, इसकी जो रेक्टेंगल उसका हिसा यहां पर मजूद है, इसको पे लेफ्ट क्लिक किया, तो यहां से इसको किलियर, इसके बाद हमारे पास यहां पर जूम टूल है, इसको स्लेक्ट करें, और यहां से लेफ्ट क्लिक प्रेस करते हुए, इसको मैंने माउस को ड्रै किया है, तो आप जितने हिससे पर यह बॉक्स आप क्रियेट करेंगे, तो यह उसको जूम कर देगा, और जूम फिट करने के लिए आप F4 प्रेस करते हैं इसके बाद यहां पर हमारे पास है Hand Tool इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहां से हम Left Click प्रेस करके Page को Move कर सकते हैं वैसे तो यह काम यहां से हम बटन से भी कर सकते हैं इस तरह से लेकर यह हमारे पास Tool भी मुझूद है इसके बाद यहां पर Free Hand Tool यहां पर हमारे पास यह 8 Tools हैं जिसमें सबसे पहला है Free Hand Tool इसको मैं यहां से Select करता हूँ और इसको मैं किसी भी पॉइंट पे Left Click प्रेस करके तो यह मैंने Left Click प्रेस करके छोड़ दी है तो उसने पॉइंट पकड़ ली है तो अब मैं जिस पॉइंट पे भी चाहूँ इसको दूसरी क्लिक करूँगा तो यह Apply हो जाएगा अगर मैं लेफ्ट क्लिक प्रेस करके माउस को मूग करूँ तो कोई भी By Hand शेव क्रियेट कर सकता हूँ इसके बाद यहां पे हमारे पास है Bezier टूल Bezier टूल यहां पे हम आते हैं तो यहां पे मैंने लेफ्ट क्लिक प्रेस किया है प्रेस करके छोड़ दिये और इसके बाद मैं यहां पे इस पॉइंट पे आके दुबारा मैंने left click press किया है तो इस तरह से हमारे पास एक line create हो गई है अब यह first point और यह second point अब मैं यहाँ पर click करता हूँ तो आप देख रहे हैं कि यह line यहाँ तक extend हो गई है अगर मैं left click press करते हुए उसको अभी मैंने छोड़ा नहीं है left click को मैंने press रखा हुए और mouse को मैं move कर रहा हूँ तो आप देख रहे हैं कि यह इस तरह से shape create हो रही है यह मैंने left click है उसको छोड़ दिया है अब यहाँ से मैं next फिर click किया तो यह आप देख रहे हैं कि यहाँ से इसने फिर point पकड़ा और यहां से यह shape create करते हुए यह shape create कर लें तो इस तरह से हम इसके साथ मुफलिफ shapes जो हैं वो create कर सकते हैं इसके बाद है artistic media tool तो पहले हम यह जो है इसको delete करते हैं और इसके बाद हम next tool पे आते हैं artistic media tool यहां पे मैंने click किया तो यहां पे आप देख रहे हैं कि मेरे पास preset brush sprayer और calligraphic और pressure यह चार चीज़े यहां पे चार tool हमारे सामने आ गए हैं तो फर्स करें यह preset है तो preset में हमारे पास यह option होता है जो preset को click करते ही यहां पे इस arrow पे click करूंगा तो यह open इस तरह से हो जाएगा यह जिसमें preset मुख्तलिफ उन्होंने दिये हों कि आप इसमें से अगर कोई भी preset select कर लेते हैं तो यह फिर उसी तरह की ही चीज क्रिएट करेगा यहां से इसको मैं color देता हूं तो आप देख रहे हैं कि जो shape यहां पे है वही shape यहां पे create हो गई है इसको मैं यहां से फर्ज करें यह है तो मैं इसको यहां देख रहे हैं कि यहां पे वही shape यहां पे है वही shape यहां पे create होगी यहां से हम कोई भी चीज select करेंगे तो वह उसके उपर apply हो जाएगी तो इसके बाद यहां पे हमारे पास है brush अब brush में भी यहां पे उसने मुक्तलिफ options हमें दे दी हैं फर्स करें यह arrow क है मैंने arrow को select कर लिया तो यहां से मैं जब इसको छोडूँगा तो यह यहां पे create कर देगा तो यहां पे हमारे पास यह इसके साथ मुक्तलिफ option है जैसे यह आप देख रहे हैं कि मैं यहां पे इसको बढ़ा रहा हूं तो आप देख रहे हैं कि उसका size भी जो है न वो बढ़ रहा है यहां पे मैं इसको यह देखें यहां पे 30 पे कर दिए तो इस तरह यहां से हम इसका size जो है वो अपने requirement के साथ से adjust भी कर सकते हैं बाकी अगर मैं इसको छोड़ूँ तो यहां पे आगे मैं इसको यह stretch together यहां से तो कर सकता हूं ठीक है यहां पे मैं अगर double click किया है मैंने यह देखें पहले unselect किया अब यहां पे मैंने click किया ठीक है अब दुबारा click करूँगा तो यह option यह हमें दे देगा यह rotate वाला ठीक है तो इस तरह से हम इसको rotate भी कर सकते हैं यहां पे ground पे click किया तो यह unselect होगए है ठीक है तो इस तरह से हम इसे मुख्तलिफ shapes create कर सकते हैं तो यहां से मैं इसको दुबारा select करता हूं तो इसमें इसी तरह से यह हमारे पास मुख्तलिफ shapes यहां पे मुख्तलिव डिजाइन styles पड़े हैं जैसे यह है तो इसको मैं यहां से लेफ्ट क्लिक प्रेस करके इस पॉइंट पे मैंने लेफ्ट क्लिक को छोड़ा तो यह वही जो style है यहां पे apply हो गया है वही shade apply हो गया colors तो इसी तरह से अगर हम यहां पे आते हैं सप्रेयर पे तो सप्रेयर में यहां से मैं left click प्रेस करके और यहां पे मैंने उसको छोड़ दिया है तो आप देख रहे हैं कि यहां पे उसने यह style यह मुख्तलिफ style यहां पे मारे पास पड़े हैं जैसे फर्ज़ करें यहां पे मैं यह वाला style select कर लेता हूं तो आप देख रहे हैं कि वही style यहां पे apply हो चुका है इस तरह से इसी तरह यहां पे मैं आके मज़ीद अगर मैं इसमें यह कर देता हूं तो उसमें यह वाला style आ चुका है तो इसमें हमारे पास जो मुक्तलिफ designs जो हैं वो पहले से मौजूद हैं तो हम जैसा भी अपने किसी भी object पे apply करना चाहें तो वो यहां से हम कर सकते हैं और इसके लिए हमारे पास यहां पे यह settings भी हैं इसी object के लिए तो यहां से मैं इसको करता हूं और इसके बाद मारे पास यहां पे up and down यह आप देख रहे हैं कि यह जो उनकी quantity है यहां से बढ़ रही है जो इसके अंदर object हैं और यहां से उनकी quantity जो है वो कम हो रही है यह देखे है थीक है इसी तरह फिर यहां से अगर इसको मैं अब कर रहा हूं तो यह कुछ इस तरह से चेंज हो रहे हैं तो यहां से इसको मैं clear करता हूं करता है